नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका मेरे you tube channel में। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो पुराने वाले cistan टैंक में जो दीवार के अंदर आता है cistan टैंक, उसमें जो इनलेट वाल आता है, इसमें कई बार क्या होता है कि ख़राब हो जाता है। तो इसमें क्या-क्या ख़राबी होती है उसके बारे में आपको पूरा डिटेल के साथ बताने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा यह वीडियो। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। पहला अपन बात करते हैं, ये इनलेट है जो कि आपको शो हो रहा होगा, ये इसका सिस्टम है, आपको पता होगा। ये जो आ, सबसे पहले दिक्कत आती है इसमें, यहाँ से कनेक्ट होता है। आ, इसमें सबसे पहले दिक्कत आती है यहाँ से अगर पानी कम स्पीड से आ रहा है आपके, तो आपको ये जालियाँ निकालनी है और वो क्लीन करनी होती है। ये क्लीन करनी होती है, जैसे ये दो जालियाँ होती है, ये आपको अच्छी तरह से क्लीन करनी होती है, फिर बाद में यहाँ से वापस फिट कर देना होता है। पहला काम ये करना होता है आपको, अगर पानी कम स्पीड से आ रहा है तो ये काम कर दीजिए आप। फिर आगे अगर अपन चलते हैं, फिर आगे क्या करना है आपको, अच्छे से चूड़ियाँ बंद करके फिर फिट करना होता है। फिर आगे अपन चलते हैं, फिर भी अगर आपके पानी का इश्यू आ रहा है या कुछ और इश्यू आ रहा है तो यहाँ से आप इसको खोलेंगे, ये खोल दीजिए, ये खोल दिया आपने, इसको साइड में रख दीजिए और फिर ये यहाँ से खोल दीजिए आप। यहाँ से खोलने के बाद में आप यहाँ से इनको खोलेंगे तो यहाँ पे क्या होता है, कई बार कचरा वगैरह होता है तो आपको अच्छी तरह से साफ़ करना होता है। और फिर बाद में ये जो वॉशर होता है, इस वॉशर को देखना है कि ये कहीं से ख़राब तो नहीं है, हालाँकि कहीं से फट रहा हो या कहीं से कुछ और हो रहा हो तो वो देखना आपको। अगर ये फट रहा है या कुछ और इश्यू इसमें आ रहा है तो इसको चेंज करना है। और फिर बाद में ये आता है जो चारों ओर के इसके जो कचरा है उसको अच्छी तरह से क्लीन करना है। और इसमें एक ये बारीक सा छेद है जो होल है, ये क्लीन रहना चाहिए। कई बार क्या होता है कि आप ये वॉशर भी चेंज कर देते हो, उसके बावजूद भी इसमें पानी की स्पीड बहुत कम रहती है या आता नहीं है। तो इसका इश्यू ये होता है कि ये होल बंद रहता है। ये होल आपको सेफ्टी पिन से एकदम क्लीन करना पड़ेगा, तब जाके इसमें अच्छी तरह से आपके पानी आ जाएगा। बाकी यही इश्यू होता है, इसके अलावा और कोई इश्यू नहीं होता। तो धन्यवाद दोस्तों, कैसा लगा ये आपको वीडियो? अगर कुछ आपको पूछना हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you, धन्यवाद दोस्तों, वेलकम.